स्मरनो सव, मारो विश्वकोष परिवार, डक्टर कुमार पाळ देसाई मुंबई मा कांधिवली मा योजायेली गुजरात सहित्य परिशद मा बेहजार पाँचनी त्रेविसमी डिसेंबरे कला गुर्जरी अने परिशदना सेंजुक्त आयोजन मा धिरुबहन पटेलना हस्ते सहित्य सर्जन माटे मने कली काल सर्वग्न श्री हेम चंदरा चारिय सुवर्ण चंदरक एनायत थयो त्यार थी एमनी साथेना परिशदनो प्रारम बथयो ए पच्छी मुंबई मा मानव सेवाना कारियो करनार अनुकंपा ट्रस्टनो एक कारियक्रम हतो एमा अतेथी विशेश तरीके आववानू मारू आमंत्रन एमने स्विकारियों औने रदैस परशी वक्तव्य आपियों एक अन्य सर्जक्नी सहजता औने सम्वेदन शिलतानों सवने अनुबव थयो ट्रस्टीने मानव सेवाना कारिय माटे सारी एवी रकमनों चेक पण आपता गया एमना सादाई सवजन्य औने आत्मिय भाव सवने स्परशी गया मुंबई मा योजायला एक कारियक्रम वक्ते दिरुबेहन प्रमूख हता औने वर्षा अडाल जानू तथा मारू प्रवचन हतु गुणवंतराय आचारिय औने जय बिखु मित्रो होवाने कारणे नानपण थी वर्षा बहन्नों परिचय हतो एटले एमने कारिक्रम मा जराक रुवाब भेर मने कहुँँ जो आ साडी केवी सरस्चे धिरुबेहने मने भेट आपी छे इटले मैं तरत मजाक करता धिरुबेहने कहुँ तमारा थी आवो अन्याई न थाई अन्य बीजेज दिवसे अंधेरी मा जियां उत्रयो हतो त्याँ धिरुबेहन आवया अन्य सफारी नों पी सापी गया एमनी आवी लागणी जोईने हुँस तब्द थे गयो आवा समर्थ लेखी का आटलो बतो भाव राखे ए जोईने गलगलो थे गयो इप अच्छी तो मुंबई एरपोर्ट पर फ्लाइट मा थी उत्री ने गाडी मा बेसूं एटले मने लेवा आवेलो ड्राइवर सामदेव पूछे साप पहले वो राइटर जी के वहां चलेंगे ना अने पच्छी तो मुंबई प्रवेश्टा स्री गणेश धिरु बहनना निवास्थाने थीज थता रहा इस समय एमना मनमा ध्विधा आती के कोई अलाइदो फ्लेट लईने मुंबई मा रहवूं के पच्छी अमदावाद रहवावूं में अमने आगरह करयो के तमें अमदावाद आवो अने तमने आनंद सिवाई विजु कई नहीं मड़े धिरुबेन पटेल मुंबई थी अमदावाद आवया अने त्यारे एमना मनमा एम थतु हतु के मुंबई ना विशाल मित्र व्रुंदने अढळक प्रेम छोडी ने आवूंछुं अहीं मने एवो प्रेम पुनह संपादित थशे खरो और विश्वकोश्मा आवया धिरुबाई ठाकर चंद्रकांत शेठ और अमारी साथे एवा भड़ी गया के एमनु मन विश्वकोश्मा थर्यूं और अमदावाद गम्यूं तेवो कहता अमदा वाद मा मने मारू घर अने मारोँ परिवार मली गयो होचे UAने तेछे विश्वकोश्मा परिवाार धिरुबेनना मनमा कोई विचार के आयोजन स्फुरे एटले तरा तच यहमनो फोन आवे अने यहमना विचार तथा आयोजन विशे विस्त्रुत वाद करे इपची थुडी वारे ए आयोजन मा कोनी कोनी साथे वाद थाई एनी पण भी गते वाद करे एमना विचारों मा भारो भार नाविन्य गणिवार तो अंधारिया कुवामा जम्पलावता होई तेम आपणने लागे कोई अजानी दिशाना साहस यात्रानी शरुवात करता होई इहुँपन लागे मात्रुवाशा माटे एमने अघाद प्रेम खरो परन्तु घणीवार वर्तमान परिस्थिती जोईने अमे एमना विचारो नी बाबतमा निराशानो सूर काडिये पन धिरुवेन एटले धिरुवेन मात्रुवाशा ना समवर्धन माटे नवा विचारो नो सर्जन करे औने एने सफरता थी पार पाडे धिरुवेन ने कुदरत साथे घाड नातो एमने मन कुदरत ए जिवन्त ठबकतुँ वात चीत करतुँ अने मोज मस्तिक करावतुँ विश्व मानस साथे परकुरुतीनो अनुबंद सर्जनारा सर्जकतो घणा होई चे पन धिरुबेहन ने प्रक्रुती साथे प्रक्रुतीनों अनुबंदर ची आपयों। अम्दावाद आवया अने अमने विश्वक ओश्मा आवानु नक्की कर्यूं। त्यां आवीने अमने पहलू काम जुदा जुदा फुलना छोड लावानु कर्यूं। अने पच्छी भवनना मुख्य ध्वार पासे विल्चेर पर बैसी ने माली ने इच्छोड़नु ग्ण्याना पे। कई रीते मावजत करवी तेनी सलाहा पे। एमना सहित्य सर्जननों विचार करिये तो वडवानल, वावन्टोड, श्रिमलाना फूल, वमल, गगनना लगन, कादंबरीनी मा, एक फुल गुलाबी वात, एक डाल मिठी, पेइंगेस्ट, संशय बाज, अतितराग, अनुसंधान, कोशेटों अने पतंगिय। जेवी नवलकथाओनु सर्जन करिय। छिल्ली नवलकथा एमने मने अने मारा पत्नी प्रतिमाने अरपन करी हती। तब यत घणिय स्वस्थ हती। पड़ एक का एक गाडी मा बैसीने घेर आवया। आगणा माज गाडी उभी राखी। पुस्तक नी आगल हस्ताक्षर करया अने गाडी मा बैठा बैठाज साथे आईस्क्रीम लावया हता ते खवडावयो। एमनी पासे थी आंधली गली, आगंतुक, पुर्वार्धने उत्तरार्ध बन्ने, जिवी कुल छ लगुनवल मली। पांच वार्ता संग्रहो, चार नाटक, त्रण रडियो नाटक, बे हास्य कथा, किचन पोएम्स, निबंधो, अनुवाद अने संपादन मल्या। दिरुबेन पासे थी अधार जेटली बाल साहित्यानी कृतियों मली। अने गुजराती बाश्रामा उत्तम बाल साहित्य प्रगट थाए, एवी एमनी खेवना, स्वयम सरजीत बाल साहित्य द्वारा तो प्रगट थाई, परंतु एमने केटली ये लेखिकाओने प्रोच्चाहना प्य। अने जुदी-जुदी स्परधा द्वारा बाल साहित्य सर्जननी प्रवृत्ती ने वेगाप्य। अने छतायम कहता के नानी धिरू, ए नानी धिरू ए मागी लिदेला वचन पूरा करवाना हजु बाकी छे। एटले बाल साहित्यना सर्जन अने उत्तेजन बनने माटे ए अहर निश, जागरुत अने प्रयतनशिल रहा। एमने विच्यारियूं के गुजराती बाश्रामा लांबी किशोर कथाओ बहु उच्छी लखाई छे। एटले दोडसो प्रुष्टनी मरियादामा किशोर कथानी स्परधा योजवी जोईए। अमने तो एम के जिया बाल साहित्यनी स्परधामा बहु उच्छा लेखको भाग लेचे। त्या वडिया लांबी किशोर कथा कौन लक्षे। पण एमने तो आक विचार नी साथो साथ एने साकार करवा माटे एवा अभीरत प्रयतनों करया के एने परिणा में कुल अठ्याशी जेतली दिर्ग किशोर कथाओ मली। एक सवारे धिरु बहनने विश्व कोश्मा विश्वा द्वारा बहनोंनी सर्जन शिबीर योजवानों विचार आव्यों। अन्य ए विचार ने कई रिते कारिया निवित करवो एने माटे एमना बै फोन आवी गया। कोई पन कारिया हाथमा ले त्यारे एमा पोतानों जीवरेडी दे। एने माटे घणी व्यक्तियोंने फोन करे। एमा सामेल थवानी तैयारीनी प्रुच्छा करे। ये पछी लखवानी प्रेरणा आपे। आने अंते एमनों अत्यंत विचित्र लागतों विचार कारिय सिद्धिमा फेरवाई जाए। आयेवा सर्जक हता के जेमनी पासे निर्भार जीवन, सहित्यनी मुक्त हवा और अध्यात्मिक्तानु वुशार जगत हतु। रमण महर्शीना प्रत्यक्ष दर्शने थायेला अनुभवनी एमने मुखे वात सांबलवा मली एनों रोमांच हजी शम्यों न थी। एमने विश्वकोष मा जे बहनोए अगाव कशुँ सहित्य सर्जन कर्यू न होए, एमने माटे लेखन शिबिर राखी सहित्यमा माली नुँ काम कर्यू। कोई नामा सर्जक्ता जुवे, एटले एहने बोलावे, मर्गदर्शन आपे, प्रबुद्ध जीवन सामाईक ना तंतरी तरीके डौक्टर सेजल शाहनी क्षमता जोई ने, एने रूबरू बोलावी ने धन्यवाद आपे हाता। दिरू बहन आक्षरों सुघड औने भाषानी निस्बत तो एवी के जोडणी नी एक भूल पण न चलावे। केटली वधी व्यक्तियोंनी सर्जक्ताने संकोरता रहा छे। वर्षा बहन डाल जा, गरीमा, घारे खान, प्रिती जरीवाला अने विज़े केटलाए। पोती की सब्द सुष्टिना विधायक धिरूबेन पासे सर्व भाषा द्वारा गहन्य स्पर्श्वानी अनोखी सर्जक्ति बहाती। लोकडाउनना समय जारे कश्शू थाई शकेत एमनों तु त्यारे एमने विश्वा द्वारा साकळ कथानू आयोजन करिय। एक कथा एक लेखी का कहे अने पची अने बीजी लेखी का आगलवधारे। आवी पहली साकळ कथा मा कुल तेर बहनोय भागली दो। लोकडाउननी परिस्थिती लांबी चाली। आथी बिजी साकळ कथा शरू करी। जे मा सोल बहनोय भागली दो। गुजरात मा बाल नाटकोनो दुकाल। त्यारे एमने बाल नाटकनी स्परधायोजवानी हाम भीडी। अने 27 जेतला बाल नाटकों मल्या। तो आचारिय श्री अनील भाई रावलना सहयोग थी एक अनोखु आयोजन करिय। एमा तेर जेतला बाल कोने जुदा जुदा बाल सहीत्य कारों नाटकों हापया। अने एमने बाल सहीत्य नाटकनी उपस्थिती मां बाल कोने वाचत तरीके एमनोँ अभीप्राय अपवानू कहू। गुजराती कवियोए रचेला गरबानू आयोजन करिऊ। आम सतत कोई ने कोई मौलिक विचार करता रहे। यहने साकार करवा माटे प्रयत न करे औने पच्छी जरूर पड़े तो फोन थी पण बधाने याद कराऊता रहे। आनन्द अने अध्यात्मथी जीवनारा धिरू बहनने कोई पूछतूं के तमे लगन केम नथी करया। त्यारे यह बाड़पण नुएक समरण कहता। यह नाना हता त्यारे एमना काकाना दिकरानो बाबो खुब रड़तो हतो। आथी एमना पत्नीने पाचेक वर्षना दिरू बहने सवाल करयो। आते के वी उपादी। त्यारे सामे उद्तर मलयो। परणिये तो आ बद्धू तो होयाच। पाचेक वर्षना दिरू बहने कईूं तो नो तो परण हो जोई तुने। त्यारे एमना भाबिये कहूं। अमे भूल करी तमे न परणता। अने पच्छी तो नानपण थी खातरी ठेई गई हती के हूं लेखक छूं। पच्छी परणूशु काम। धिरूबेन पासे एक आगवो मी जाज़तू। सव नी वाद सामबले। सामाजीक प्रश्णों मा सलाह पणा पे। एमना कहा प्रमाणे लेखन कारिय न करे तो एने हलवो ठपको पणा पे। कोई आयोजन करे पची छेल ले एम कहे के आमा तमारी सम्मती होई तो ज आयोजन करूँँछे। आपणने सामे चालीने हसते मुखे सम्मती आपवानू मन थाई। एक कोई थी बंदाता नहीं। पोते अगाव чет प्रकारय सरजन करूँँछे। एप्रकारय सरजन करूँं एवूं कदी स्विकारता नहीं। एक खादी पहेर ता एमना माता गंगा बहेननों जिवन्तो महात्मा गंदिजीना विचारोथी प्रगहाड रीते रंगायेलू हतूँ। पन दिरुबेहन गांधिवादी पड़ नई अने नारिवादी पड़ नई आत्मानी मोकलाश अने मानव स्वातंत्रनी अभिव्यक्ती ए बेज एमना लक्ष आगन तुक नो नायक शान एमनी जीवन साधनानू फरजंद लागे। एमना माता गंगाबेने कईू हतु लोकोनी दरकार करे एना थी लेखी का न थवाई। एवाद एमने यथा आर्थ पणे जाडवी अने साचेज जीवन भर एक सर्जकनी मोज मस्ती थी धिरुबेन काम करता रहा। क्यारेक बे-बे वर्ष सुधी लख्यू न होय अने क्यारेक पांच साथ दिवसमा आखु पुस्तक लखाई जाए। लख्ती वखते एक प्रकारनू जोश अनुववे। जाणे बहारनी कोई दुनिया छेज नहीं अने पोते मात्र एककच काम माटे जिवे छे अने ते लेखन माटे। ताव आवे तो पण एनी फिकर करया विना लख्या करे। लख्ती वखते मनने मुक्त विहारनी एभी मौकलाश आपे के जे लखाई ते लखे। एक शब्द लखे अने ए पच्छी ना बिजा शब्दनो मनमा कोई विचार होई नहीं। एभी जो शब्द आवे तेरे श्कुषाल थाई जाए। भवनी भवाई फिल्ममा लेखक, संबाद लेखक अने घीतकार एम त्रेवडी भूमी का बजवी। आ फिल्मना संबाद लेखक माटे धिरुबेहन ने पारितोशिक मल्य। कोई नाट्य दिगदर्शक आवी ने एम कहे के कोई एक घीत आपो अन थोड़ा समय माज दिरुबेहन पासे थी गीत मली जाए। गेर-गेर माटीना चुला ए फिल्मनू सर्जन थतू हतू। त्यारे एक दिगदर्शक ए एमा एक गजल राखवानू आगर्व राखी ने दिरुबेहन ने गजल लखवानू कईू। अगाव एमने एक के गजल पड़कार होई ने त्यारे पाचापड़े तो धिरुबेहन शाना। जस्ट फॉर चेंच। एमने हाथ मा कलम पकड़ी अने मात्र गणत्रीना कल्लाकों मा गजल लखी नाखी। ये सुदासना कंठे गवाय लिए गजल बस एक वेला नजर थी नजर टकराय जो तारी नजर तंखा जरे के फूलड़ा ए फैसलो मंजूर छे। येमने आ फिल्मने माते स्रेश्ट गीतकार नो एवर्ड पन मड़ू। जन्मभुमी गुरूपना महिला सामाईक सुधाना तंत्री, लेखी नी, विश्वा एनी सरेईया लेखी का प्रोच्चाहन निधी, सर्जन शिबीर, बालकों माटे पुस्तकालय, मात्रुभाशा माटे कार्य शिबीर, गुजराती लेक्सिकननू स्वप्न साकार करवा माट श्री रतिलाल, चंदरियाने पुरा पाडेला प्रेरणा अने पीठबल, विश्वकोष्टनू धिरुबहेन, पटेल, बाल, किशोर, साहित्य, केंद्र, आम केट-केटला फलक पर एमने कारिय करियू छे। साधक अने सर्जक मां एक बाबस्सामान्य होई छे। मनमां एक चिनघारी प्रगटे अने जीवन प्रत्यनी द्रश्टी बदलाई जाई छे। एक वार पत्थर थी भरेला खटारा पर खुला शरीर वाला मानस्त नी परसेवे रेवजेव कारी चामडी जोई ने धिरुबहेन ने एटलो बदो ताप लागयो के केमे ही रहवाई नी। ए अनुभूती ने छेक सुधी इटलीज तिवरता थी अनुभवता हाता। ए पचितो तड़कामा शेकाता गणा दरिद्र मान्वियो जोया, परन्तु आवी अनुभूती क्यारे थाई नोती। पण आगटनाए एमनी जीवन परत्वेनी द्रश्टी बदली नाखी। पोताना जीवन अने सर्जन प्रत्तेनी तुप्त एवा धिरुबहेन कहता के लाइफ हैस बिन वेरी काइन्ट टू मी। पोताना दिर्ग जीवनना अंतकार सुधी। धिरुबहेननी चेतना एटली बदी जागरो थती। के जे कोई मलवा जाए तेमनी साथे कलाको सुधी वादचीत करे। बुद्कार ना अनुभवनी के पची भविष्यनी योजनावनी लथरती जीबे अने तूठता शब्दो साथे वाद करता होए ए सर्जक चेतनाने वंदन।